बीइंग अनेबल टू, ये तो कई एक बार क्वेश्चन आ गया। बीइंग अनेबल टू, यहाँ डबल टू आ गया, एक टू को हम हटा देते हैं। और कोप अप विथ नहीं होते हैं, केवल कोप विथ होता है। कल भी एक क्वेश्चन आया था, परसों वाले भी सेट में एक क्वेश्चन आया था, यानी पिछले तीन दिनों से क्वेश्चन आपको रिपीट कर रहा। Being unable to cope with the syllabus, कर syllabus के साथ सामंजस्य बैठाने में असमर्थ होने के कारण ही डिसकंटिन्यूड द course, वह course को डिसकंटिन्यू कर दिया, छोड़ छोड़ के course किया। बात समझिए आप, यहाँ कोप अप विथ नहीं होते, केवल कोप विथ होते हैं। सामंजस्य बैठाना वस्तु के लिए भी आता है और व्यक्ति के लिए भी आता है, दोनों की। ये क्वेश्चन काफी हॉट क्वेश्चन हो गया, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बराबर आते रहेगा आपको, ठीक है। और एक और बात ध्यान दीजिएगा कि जहां जहां बीइंग से वाक्य शुरू रहे तो पार्टिसिपल कहलाएगा, बीइंग से वाक्य शुरू रहे तो पार्टिसिपल, जिसका सब्जेक्ट एक भी होता है और इसका सब्जेक्ट दो भी होता है, बराबर क्वेश्चन आते रहता है। यदि हम बात करेंगे being a rainy day, being a rainy day, बारिश का दिन था, इसलिए he could not, he could not go out, इसलिए वो बाहर नहीं जा पाया। कहने का मतलब ये हुआ कि यदि सेंटेंस आपका बीइंग से शुरू रहे तो पार्टिसिपल, और पार्टिसिपल वाले सब्जेक्ट में एक भी सब्जेक्ट हो सकता है इसमें या दो भी हो सकता है, खासकर बीइंग वाले में। लेकिन यहाँ क्या लिखा हुआ, बीइंग अ रेनी डे, बारिश का दिन था, यानी प्राकृतिक घटना था, इट प्रोनाउन इसका लेगा। यहाँ ही सब्जेक्ट है, यानी दोनों सेंटेंस का सब्जेक्ट डिफरेंट डिफरेंट, और जैसे ही दोनों का सब्जेक्ट आपका डिफरेंट आएगा तो कंफर्म ये सेंटेंस को पहले आप गलत करिए। क्या करिए, सेंटेंस को आप गलत करिए। सही बनाने के लिए जो सब्जेक्ट आपको डिफरेंट दिखे उसको बीइंग के पहले पुट करते हैं, यानी राइट आंसर इसका बनेगा it being a rainy day, it being a rainy day, he, he could not go out, he could not go out. बात समझ में आ गया? यानी जैसे ही बीइंग वाले में सब्जेक्ट आपको डिफरेंट डिफरेंट नजर आ जाए, जैसे डिफरेंट डिफरेंट नजर आएगा तो समझ जाना कि बीइंग के पहले आवश्यकता अनुसार प्रोनाउन आएगा, ठीक है। अब यहाँ कह रहा being unable to cope up with the syllabus, syllabus के साथ सामंजस्य बैठाने में असमर्थ। यदि बीइंग वाले वाक्यों में, यदि being an eminent doctor, he was, he was invited, He was invited to the party. इसका मतलब हुआ कि जो पर्सन प्रसिद्ध था, जो प्रसिद्ध डॉक्टर थे उसी को इनवाइट किया गया। यानी यदि दोनों सेंटेंस का सब्जेक्ट आपका सेम आ जाए, यदि दोनों सेंटेंस का सब्जेक्ट आपको सेम आ जाए, तब बीइंग के पहले किसी प्रोनाउन का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। जो प्रसिद्ध डॉक्टर था उसी को इनवाइट किया गया, ही वाज इनवाइटेड, उन्हीं को इनवाइट किया गया। यहाँ लिखा हुआ कि बारिश के चलते वो बाहर नहीं जा पाया, यहाँ बारिश के चलते, यहाँ नहीं बाधा डाल रहा था बारिश, तो इसका सब्जेक्ट इट, यहाँ ही था तो डिफरेंट था, इसलिए बीइंग के पहले इट लगाना पड़ा। लेकिन यदि दोनों का सब्जेक्ट सेम हो जाए तो बीइंग के पहले किसी प्रोनाउन का इस्तेमाल नहीं करेंगे। वही क्वेश्चन यहाँ का रहा, being unable to cope with the syllabus, कर syllabus से सामंजस्य बैठाने में असमर्थ होने के कारण, syllabus जो था, पाठ्यक्रम जो था, उससे सामंजस्य बैठाने में असमर्थ होने के कारण ही डिसकंटिन्यूड द course, वह कोर्स को डिसकंटिन्यू कर दिया, कोर्स को छोड़ दिया। यानी जो अनेबल था वही छोड़ा, जो अनेबल था वही छोड़ा, यानी यहाँ पार्टिसिपल का नियम सही था, कोप अप विथ गलत था। क्लियर हो गया?